हेलो एवरीवन वेलकम तो एनेदर लेक्चर ऑफ हीमर रिसॉर्स मनेजमेंट और टोपिक इस वर्कफॉर्स कंपोजिशन ट्रेंड एंड वर्कफॉर्स डिवर्सिटी इन हर एम दोनों टॉपिक को वन बैवन हम डिटेल में स्टेडी करेंगे सबसे परहे देख रहेते हैं व रादिकुवत यानिक़ काम करने की जो फॉर्स है ह्मारे पास अंकी कंपोजिशन जमा किस ट्रा से किया जाते हैं आनको मिलाया किस तरा जाता हैं उनके ट्रेंड्स क्या चल रहे हैं उसके बारे में हम स्टेडी करेंगे गल्न फॉर्क्फॉर्स क hani उस ड्रे पर संप जी enabling ह यूज किया जाता है ठीक है मैं इस के एक दूसरे के बिना पर यूज के जाता यह वरक फूर्स जो हैं लेबर मार्केट जो है वह एकी बात है और यह बेसिकली रैफर किया यहिए अफ्राद scripture चाथال लेब पर मार्केट हमारे पास केलाते हैं दर नंबर एंड़ क्रेक्टरिस्टिक्स ओफ इंडिवीजियल अवेलिबल टू वर्क प्राइमरी कॉंसर्ण फॉर एचर मेनेजर जो तदाद है और खुसूसियात है इन इंडिवीजियोस की जो हमारे पास अवेलिबल हैं काम करने के खुसूसियात क्या क्या है उनके अंदर यह बड़ा इंपोर्टेंट होता है एचर मेनेजर के लिए क्लिए वहीं के लोगों को शायद उनको हायर करना परे तो बड़ा इंपोर्टेंट होता है इनके लिए यह नंबर और क्रेक्टरिस्टिक जो लोग अवेलिबल हैं काम कर के लिए many factors influence the composition of the global workforce including global economics birth rate and education sector बहुत सारे factors है अनासी रुकुवते हैं जो influence करते हैं असर अंदाज होती है the composition of global workforce कि global workforce जो है यानि कि फ्राद कुवत जो है जो लेबर्स या workers available है हमारे पास उनकी composition यानि किस तरह से उनको composite जमा किया जाता है पूरे around the globe ये बहुत सारे factors इस पर अदाज होते हैं चाहे वो global economics हो हमारी global माशी हालत कैसी है चाहे birth rate हो कि कहां पे कितनी उमर के लोग जैदा है या किस उमर पर लोग पैदा किये जा रहे हैं यंग कितने हैं भूरे कितने हैं बच्चे कितने हैं किस एडिया में चाहे ये बात हो चाहे education हो ठीक है चाहे तालीम हो ये चीज़ें बड़ी असन अंदाज होती है हमारे पास वर्कफोर्स के अंदर अराउंड दा ग्लोब ठीक है कि बर्थ रेट क्या है कितने बच्चे हर सार किस एडिया में पैदा होती है एकॉनमी कर्णिशन के अराउंड दा ग्लोब और तालीम क्या है उनकी ये बड़ी असन अंदाज होती है several trends emerge that concern HR professional involved in planning and staffing especially in global organization बहुत सारी trends है आज के लगाता है trends का मतलब है कि रुजहान चल जाना आज कर फ़ना का trend है आज कर फ़ना का trend चल रहा है कपड़ों पर बहुत सारी trends आते हैं तो several trends हैं जो के HR से तालुक रखते हैं employees से तालुक रखते हैं ठीक है जो emerge हो रहे हैं जो बर्चर के सामने आ रहे हैं और बड़ा important concern है HR professional का उनको लेके चाहे वो planning हो मनसूबाबंदी हो या staffing हो recruitment या selection करनी हो employees की खास तोर पर उनके लिए बहुत ज़्यदा concern का हामिल है जो organization जो around the globe काम करती है यानके multinational organization है उनके लिए परह important है जो आज करके trends आ रहे हैं तो सबसे पहरे जो हमारे पर trend है वो है not getting younger यानके ज़्यदा young generation हमारे पास ना होना jobs के लिए workforce available है लेकि पुराने लोग छोर के जाने को त्यार ही नहीं होते तो organization में नए लोगों को भरती करना मुश्किल हो जाता है ठीक है इन दर developing country वो country जो अभी developing हो रही है जो तरक्की आफ़ता नहीं होगे अभी तरक्की की रहा पे है मीस के 65 year age के जो लोग होंके वो 75% तक पहुंच जाएंगे हल organization के अंदर बट the number of workers between ages of 25 and 54 will only grow 2% अब जो number of workers है जिन की age 25 से 54 होगी वो जस्ट 2% तक ही बढ़ेंगे अब इसकी वजा क्या है के लोग 55 होने के बाद भी retirement नहीं लेते और 65-70 तक age तक काम करना पसंद करते हैं individuals over the age of 55 are remaining in the workforce with more than 80% of the baby boom generation individual born between 1946 and 1965 indicating that they expect to work past age 65 अब जो individual है जिनकी over age हो चुछी के 55 ठीक है वो remaining in the workforce के अंदर ही रह रहे हैं अभी तक यानि के नोकरी छोर के या काम छोर के नहीं जा रहे with more than 80% of the baby boom generation ये जो generation है वो 80% वो generation है जिनको baby boom generation का जा जाता है ये वो generation होती है जो के 9046 से 9065 को जोरान पैदा होती है तो ये लोग अभी 80% ऐसे लोग है जो काम छोर के नहीं जाने वाले ठीक है ये वो तदाद है और 55 से अबव के हो चुके हैं और ये expect कर रहे हैं कि 65 से भी अबव की एच तक काम करेंगे यहीं वज़ा है कि we are not getting younger in our organization कि यंग लोग हमारी organization में नहीं आ पा रहे हैं तो ये एक trend हमारे याँ चल रहा है जो कॉमर है कि हमें यंग लोग जो पे नहीं मिर रहे है क्योंकि बज़र्ग जो है वो देर अरसे तक काम करते रहते हैं नेक्स्ट हमारे आपास है demographic shift demographic करते हैं study of women population कि और इंसानी अबादी पे study की जाए उनकी education पे उनके gender पे ठीक है उनकी अबादी पे सब different factors पे और हमारे याँ demographic shift आया है पहले सिर्फ मैं काम करते थे आज women भी बढ़ चड़ के काम करती हैं वगएरा वगएरा के trends आ रहे हैं तो अब नए trends हैं तो अब उनको भी देख रहते है demographic shift हमारे याँ क्या आया है in many countries now significant number of women are expected to come in the workforce अब बहुत सारी countries के अंदर significant number बहुत ही एहम number है बहुत ही खास number है woman के जो के आ रही है बढ़ चड़ के workforce के अंदर ठीक है workers जो अवेलिवल है job के लिए Spanish and Asians have been the fastest growing ethnic group in the population and in the workforce over the last three decades Spanish यानि के स्पेइन के जो इलाके है औरेशन के जो इलाके है वो fast growing ethnic group है मारे population के workforce के जो तेजी से बढ़ रहे है last three decades के अंदर से and US dollar department of labor US का जो department of labor है उसने पर डिक किया है ये trend जो है continue रहेगा for the next decades इसके detail जो हम आगे जाके study करेंगे बस बात ही है कि demographic shift आ रहा है हमारे यहाँ पहले men force जादा होती थी अब women force भी बर्चर के हिस्सा ले लिया है तो खास दोर पे Asian और Spanish के जो इलागी है वहाँ पे ये बर्चर के हो रहा है और US department का यहीं कहना है कि ये जो trend है ये continue रहेगा next decade के लिए भी इसके बारे में detail जो है हमाने वाले अगले chapter में study करेंगे next हमारे पास आ जाता है is there a shortage of labor क्या हमारे पास labor की shortage है या नहीं है हाँ ये कह सकते हैं कि skilled labor की shortage है ये बात मानने को labor available है लेकि skilled labor की shortage आप कह सकते हैं कि हमारे पास है skilled employees are tough to be find and the shortage is worldwide people have education but not skill skill जो employees है वो बड़ा मुशकिल है आज के दोर में ढूनना इनकी shortage worldwide बहुत ज़एदा हो चुकी है people लोगों के पास तालीम तो है लेकिन महारत skill नहीं होती abilities नहीं होती new jobs being created increasingly demand highly skilled worker with math and science skill जो नहीं जो बर रही है आ रही है उनमें demand जो है ज़एदा तालब जो है employer की माली की highly skilled worker है कि बहुत महारत वाला skills वाला worker और खास पर मैथ और साइस के अंदर unfortunately young worker worldwide are not choosing to prepare for skill trade creating a shortage in many areas लेकिन अब हमारे unfortunately मसला यह है कि जो young workers है worldwide वो prepared नहीं हो रहे है skill trade के लिए कि उनको महारते सीखने की शोक नहीं है सिर्फ degree लेने का शोक चर रहा है और इसी वज़ा से shortage हो रही है बहुत सारे areas में हमारे अंदर हमारे यह एक trend चलता है और सब उसी study की तरफ निकल जाते हैं ऐसे कि आजकर सब का trend है कि online काम करना है तो सब IT CS के department में गुशते जा रहे हैं और बाकी department में बहुत ही कम students होते हैं उसकी एक वज़ा यह भी है कि यहां पर employment जो है इतनी कम बहुत कम होती है खासता पर developing countries like Pakistan तो वह online कमाना पसंद करते हैं तो सब के सब वहीं पर रुग गए है बाकी areas जो है वो खाली रह गए है इन वुट सीम डेटार्मेंट और बेबी बूम जनरेशन वुट क्रियेट जॉब opportunity बट इस complicated यह लगता है कि जो बेबी बूम जनरेशन है जो 1945 से 1965 की दूना पैदा होई है यानि कि जो aged लोग है उनकी retirement होगे तब भी opportunities पैदा होंगी ल जैसे के पहले बताया किया कि मैनी जो older workers हैं बुजर्ग workers जो हैं वो choose करते हैं कि हमने workforce में रहना हमें जल्दी retirement नहीं चाहिए वो वहीं पर काम करना पसंद करते हैं और यह चीज़े और complicated हो जाती है और मुश्किल हो जाते है माई ले picture जब यह older workers होते हैं उन position पे होते हैं skilled labor की जरूरत होती है यंग generation की जरूरत है यंग skilled labor की जरूरत है लेकिन ये लोग काम चोर के जाने को त्याहर नहीं होते हैं that is why हमारे पास shortage of skilled labor हो जाती है तो यहीं workforce composition के trend हमारे पास चल रहे हैं यंगर लोग हमीं नहीं मिर रहे demographic shift आ रहा है और हमारे पास skilled labor की shortage हो रही है यह हमारे पास workforce composition के trend है next हम briefly देख लेते हैं workforce diversity and inclusion के workforce worker जो हमारे पास available है उनमें diversity variety of लोग हमारे पास है different culture के different gender के उनका inclusion के आपस में कैसी शमूलियत होती है उसके बारे में थ्वासा study कर लेती है workforce diversity is bringing together variety of people to one workplace workforce diversity का मतलब है के variety of people को तरहां तरहां के लोगों को एक workplace पे bring together एक साथ ले के आना this workplace would be composed of people with a wide range of experiences background and characteristics such as age, gender, race, religion, ability and make the workplace diverse. यह जो workplace है would be composed of people यह उन लोगों का मजमुआ होता है जहां पर wide range of experience होती है तो जर्बेकार मुक्तलिफ होता है हर शक्स का कोई young है, कोई old है, background different है, कोई ameer background से है, कोई गरीब background से है, कोई गरीब background से है, कोई तालीम जाफता है, कोई कम तालीम वाला है कोई फलाँ यूनिवस्टी से है, फलाँ यूनिवस्टी से है, खसूसियाद उनकी लग लग है, जैसे के race हो गई, नसल अलग है, gender male female हो सकते है, religion अलग हो सकता है, age मुक्तलिफ हो सकती है, उनकी abilities वगरा different हो सकती है, और वही यह तमाम चीज़े मुक्तलिफ होना ही work place को diverse ब बुरा होता है, हम ये भी देख लेते हैं, impact of workforce diversity on organization and HRM, कि असर क्या होता है workforce diversity का मुक्तलिफ लोगों का variety of people का एक जगा काम करने का, असर क्या होगा organization के पर और HRM के उपर, having different perspective at your organization can increase your creativity and may allow people to positively collaborate with one another, जब मुक्तलिफ लोग होंगे तो different perspective होंगे, different नजरिया होगा, नकते नज होगा, different ख्यालात होंगे, ये चीज होना organization के अंदर increase करती है creativity को, ठीक है, कि तखलीकी innovative minds को increase करती है, और allow करती है लोगों को कि positively collaborate करें, कि उससे के तावन करें ठीक है, ताकि बढ़ चड़ के काम किया जा सके, नए-नए idea generate कर सके, और different culture से लोग आए होगे, तो उनको पता ह होगा, कहां पर क्या चीज सही काम करेंगी, this collaboration would bring additional innovation and ability for your business, to stay ahead in these change timing, ये जो collaboration है, ये variety of people की, ठीक है, diversity की, could bring additional innovation, ये जैदा innovation, तबदीली और तखलीकी बेतरी लेके आ सकती है, ठीक है, and ability for your business to stay ahead, और ये आपको ability फरहाम करेंगी, कि आप business में आगे रहें दूसरों से, in this changing timing, जो आजकल का जमाना है, इसमें हर वक्त तबदीली, ट्रेंड वगरा, बोगो जल्दी चेंज हो जाते हैं, और जब आपके पास variety of लोग काम कर रहे होते हैं, तो ये आपको मददगार साबित होते हैं, कि आपकी organization दूसरों से आगे रह सके, so why not consider workforce diversity, तो फिर workforce diversity पे जएदा focus क्यों नहीं किया जाता, कि मुख्तलिफ तरहां के लोग, मुख्तलिफ culture के लोग, नसल के लोग, age के लोग, एक ही जगह पे काम क्यों नहीं कर रहे होते हैं, हमारी तो कोशिश होते हैं, कि एक ही तरहां के, एक ही mindset के, लोग एक जगह पे होता कि कोई problem create ना हो, अब इसकी reason क्या है, हम वो अगले slide में देख लेते हैं, impact of workforce diversity continue हो रहा है, with many positive, there can be some disadvantage, बहुत सारी मुस्पत चीजे तो हमने देखनी diversity की, लेकिन इसके कोई disadvantage भी होते हैं, नुकसानाद भी होते हैं, it may be difficult to bring together employee at different culture and communication style, बाज उकाद मुश्किल हो जाता है, कि मुक्तलिफ culture, सकाफत के, औ तो तरीका बात करने का different होता है, तो इनको एकठे जमा करना बाद होकाद मुश्किल हो जाता है, your business may come across employees that are resistance to change and have negative feeling towards diversity, आपका business जो है, उसके जो employees है, आपको करना पर सकता है, कि जो आपके employees हैं, वो resist करते हैं change को, कि तबदीली लेके ना आए, जैसा ठीक है, काम चला है, ब negative लेके जा सकते हैं, दे में impact human resource management to manage organization, अब ये चीज़े जो है, बहुत असर अंदाज होती है, human resource management के अपर कि वो किस तरहां से manage करें, अपनी organization को, तो यहीं पर हमारा workforce composition trend, और workforce diversity and inclusion का topic जो है, वो complete होता है, lecture को complete सुनिएगा, तब ही सारी understanding होगी, आपको slice का link में, description में दे द लोल कर सकते हैं, और कोई भी topic से related question में हमसे पूछ सकते हैं, अपना ख्यार रखेगा, खुदा आफीस